जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग bpcl अर्थात भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। इस कंपनी ने हाल ही में अपने dividend डिक्लेयर किए हैं और साथ में क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे भी जारी किए हैं। तो इस वीडियो में हम लोग इसके dividend के बारे में जानेंगे कि dividend कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा और साथ में इसने जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं उसके ऊपर भी बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, bpcl जो कंपनी है, ये बहुत संभव है कि आपने इसके पेट्रोल पंप पर अपने बाइक में पेट्रोल भी डलवाया होगा। यह कंपनी क्रूड ऑयल की रिफाइनिंग से लेकर जितने पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते हैं, जिसमें पेट्रोलियम और गैस भी शामिल, उसका प्रोडक्शन करती है। इसका मार्केट कैप है बिरासी हज़ार आठ सौ बाईस करोड़ रुपया। मार्केट कैप के लिहाज से काफ़ी बड़ी कंपनी है और bpcl सच में बड़ी कंपनी है। शेयर प्राइस है तीन सौ इक्यानवे रुपया। अब देखिए, क्योंकि यह एक सरकारी कंपनी है तो सरकारी कंपनियों के शेयर प्राइस जल्दी जल्दी नहीं बढ़ते, काफ़ी धीरे धीरे बढ़ते हैं। फिर भी लोग इसे अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं क्योंकि साल में दो तीन बार dividend देते ही देते हैं। हाई लगा चुका है पाँच सौ तीन रुपये का, अर्थात कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम अब तक यहाँ तक आया है। बात करें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की, तो दो फरवरी दो हज़ार बाईस ईस्वी को इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है। इसी मीटिंग में कंपनी ने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं और dividend देने की बात कही है। अब सबसे पहले हम लोग इसके क्वार्टर थ्री के नतीजों पर बात कर लेते हैं, फिर अंत में dividend के बारे में जानेंगे। देखिए, कंपनी ने जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे जारी किए हैं उसके मुताबिक क्वार्टर थ्री में कंपनी का रेवेन्यू छियानवे हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़ का हुआ है जी, और क्वार्टर टू में सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तिहत्तर करोड़ का हुआ था। जबकि साल भर पहले देखें तो क्वार्टर थ्री में, पिछले साल क्वार्टर थ्री में कंपनी को सिर्फ छाछठ हज़ार आठ सौ नौ करोड़ का ही रेवेन्यू प्राप्त हुआ था। तो हम देख रहे हैं कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी के रेवेन्यू में गजब का मुनाफा हुआ है, एक शानदार गेन मिला है कंपनी को। अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, जिसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं, क्योंकि यह टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनियों के पास बचता है, तो क्वार्टर थ्री में कंपनी को शुद्ध मुनाफा हुआ अट्ठाईस सौ पाँच करोड़ रुपए का, अर्थात दो हज़ार आठ सौ पाँच करोड़। ये थोड़ा जब हज़ार में बात करते हैं सुनने में अच्छा लगता है। क्वार्टर टू में कंपनी को तीन हज़ार दो सौ करोड़ का मुनाफा हुआ था। तो यहाँ आप देखिए कि क्वार्टर टू में ज़्यादा हुआ था, क्वार्टर थ्री में थोड़ा सा लॉस हुआ है। साल भर पहले की बात करें तो कंपनी को एक हज़ार पाँच सौ पैंसठ करोड़ का मुनाफा हुआ था। सालाना स्तर पर अभी जो प्रॉफिट हुआ है कंपनी को ज़्यादा है, लेकिन क्वार्टरली स्तर पर थोड़ा सा गिरावट आया है इसके प्रॉफिट में। अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें तो क्वार्टर थ्री में कंपनी को अर्निंग पर शेयर हुआ है तेरह रुपया सत्रह पैसा, अर्थात एक शेयर पर साल भर में तेरह रुपया सत्रह पैसा बढ़ा है। क्वार्टर टू में यह पंद्रह रुपया जीरो तीन पैसा था और पिछले साल की बात करें तो पिछले साल क्वार्टर थ्री में कंपनी का अर्निंग पर शेयर सात पॉइंट नौ छः रुपया था। अर्थात अगर ओवरऑल बात करें तो कंपनी के जो रेवेन्यू है और मुनाफा और अर्निंग पर शेयर है, तीनों में बढ़ोतरी हुई है। क्वार्टरली स्तर पर थोड़ा सा मुनाफा में गिरावट आया है, लेकिन फिर भी ओवरऑल सब ठीक ठाक है। इससे लगता है कंपनी ग्रो कर रही है और सरकारी कंपनी तो धीरे धीरे ग्रो करती है। अब बात कर लेते हैं dividend की। तो कंपनी इस साल में पहली बार dividend देने जा रही है और पाँच रुपये प्रति शेयर यह कंपनी आपको dividend देगी, अर्थात एक शेयर पर आपको पाँच रुपये मिलेंगे। क्योंकि यह कंपनी साल में दो तीन बार dividend देती है तो बढ़ा बढ़ा कर देती है। अभी पहला है तो पाँच रुपये, इसके बाद दस रुपये, फिर पंद्रह रुपये, ऐसे ऐसे करके आपको dividend मिलेगा।
रिकॉर्ड डेट रखा गया ग्यारह फरवरी, यानी कि आपका नाम अगर ग्यारह फरवरी के पहले तक इस कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में आता है तो आपको dividend दिया जाएगा। और ये इस कंपनी के जो dividend का अमाउंट है वो आपके बैंक अकाउंट में दो मार्च के पहले तक आ जाएगा। तो यह एक अच्छी खबर है। अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर नहीं है, आप बाई करना चाहते हैं तो बेशक बाई कर सकते हैं। सरकारी कंपनी लॉस होने का तो कोई चांस नहीं है, बाकी आपकी मर्जी। उम्मीद करता हूँ मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।